नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पैरालिसिस के बारे में। पैरालिसिस की जिसको हम लकवा रोग भी कहते हैं, तो ये होने के रीजंस वगैरह क्या होते हैं, कौन से कारण से लकवा हो सकता है, फिर उसके सिम्टम्स वगैरह क्या होते हैं और कैसे ये कंडीशन का इलाज हो सकता है। तो सीखते हैं डिटेल में आज के VIDEO LECTURE में और जानते हैं पैरालिसिस के बारे में। तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं पैरालिसिस के बारे में। तो पैरालिसिस एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है कि जो हमारे नर्वस सिस्टम से जुड़ी है और स्पेशली जब नर्वस सिस्टम डैमेज होती है या फिर वहाँ पे कोई इंजरी होती है तो उसके कारण जो है वो पैरालिसिस का प्रॉब्लम हो सकता है। तो बहुत सारी रीज़न से क्या होता है कि हमारी जो नर्वस सिस्टम होती है वो डैमेज होती है, तो उसके रिलेटेड ये प्रॉब्लम है और न्यूरॉन्स रिलेटेड प्रॉब्लम उसको कह सकते हैं। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले नर्वस सिस्टम क्या है वो आप समझिए। तो नर्वस सिस्टम जो क्या है, तो जो न्यूरॉन्स होती है उसका एक कॉम्प्लेक्स कलेक्शन है कि हमारे पूरे बॉडी के अंदर न्यूरॉन्स जो है वो फैली हुई है और ये न्यूरॉन्स के कारण हम मूवमेंट कर पाते हैं कि हम जो मूव कर रहे हैं, कोई किसी से कि हमारे हाथ की मूवमेंट हो रही है, हमारे पैरों की मूवमेंट हो रही है, फिर जो हम बोलते हैं तो हमारे मसल्स की मूवमेंट होती है, हमारे आईबॉल मतलब कि हमारे आँखें की आँखें जो होती है उसकी मूवमेंट होती है, तो वो सब रिस्पॉन्सिबल है हमारी नर्वस सिस्टम के कारण। उसी तरह से हमें जो सेंसेशंस होते हैं, जैसे कि हमें ठंड लगती है तो वो पता चलता है, गर्मी लगती है तो पता चलता है, हमारे आसपास कुछ घटनाएँ हो रही तो वो भी हमें पता चलता है, फिर हम देख पाते हैं, सुन पाते हैं, तो वो जब जो अलग-अलग सेंसेशन जो होते हैं वो भी नर्वस सिस्टम के कारण है। तो नर्वस सिस्टम दो तरीके से डिवाइड होती है, एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम कि जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से तैयार होती है, और सेकंड जो है वो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम कि जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में से निकलने वाली जो अलग-अलग न्यूरॉन्स होती है वो हमारे शरीर के सभी भागों में फैलती है और उसके कारण एक पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जो है वो तैयार होती है। तो स्पेशली क्या होता है कि जब हमारी ये न्यूरॉन्स किसी तरह से डैमेज होती है अलग-अलग रीजन से, कि चाहे वो स्पाइनल कॉर्ड में से निकलने वाले न्यूरॉन्स से या फिर हमारे ब्रेन में से निकलने वाली, तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में से जो भी न्यूरॉन्स निकलती है तो वो समझो कि किसी तरह से डैमेज होती है, तो उसके कारण ये जो सेंसरी फंक्शंस या फिर जो हमारे मोटर फंक्शंस होते हैं उसके ऊपर असर पड़ता है और जो एरिया में न्यूरॉन्स डैमेज होती है वहाँ पे सेंसेशंस कम हो जाते हैं या फिर, अ, वहाँ की मूवमेंट कम हो जाती है, तो वो प्रॉब्लम को हम पैरालिसिस जो है वो कह सकते हैं।
तो पैरालिसिस के अलग अलग टाइप्स होते हैं, वो अब यहाँ पे हम समझते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पे एक टाइप देखिए कि जिसमें लिखा है हेमीप्लेजिया करके लिखा है। तो उसका मतलब ये होता है कि शरीर के कोई एक साइड में, कि चाहे लेफ्ट साइड का भाग हो या फिर शरीर का राइट साइड का भाग हो, तो उसमें दोनों साइड के बजाय सिर्फ एक ही साइड के लेग्स और जो पैर वगैरह है या फिर हमारे हाथ है, दोनों पैरालाइज हो जाते हैं। मतलब कि किसी एक साइड की मूवमेंट, चाहे हाथ है या फिर पैर या फिर दोनों की मूवमेंट बंद हो जाती है। पैराप्लेजिया में आप देखो तो सिर्फ शरीर का निचला हिस्सा जो होता है कि दोनों लेग्स होते हैं वो काम करना बंद कर देते हैं। फिर क्वाड्रिप्लेजिया में क्या होता है कि पूरा बॉडी इसके अंदर पैरालाइज हो जाता है कि दोनों हाथ आप ले लो, दोनों लेग्स ले लो, दोनों इस तरह से जो है वो काम नहीं कर पाते, चाहे शरीर का उपला हिस्सा है या फिर नीचे का हिस्सा। और मोनोप्लेजिया में क्या होता है कि सिर्फ एक ही साइड का भाग, कि चाहे एक साइड के लेग्स है या फिर एक साइड के जो है वो हाथ वगैरह है, तो कोई एक ही पार्ट जो है वो उसके अंदर पैरालाइज होता है, कि चाहे ऊपर का एक साइड का या फिर नीचे का कोई एक साइड का उसमें पैरालाइज होता है। तो इस तरह से चार अलग अलग टाइप पड़ते हैं पैरालिसिस के। तो उसके कुछ यहाँ पे हम रीजंस देखते हैं। तो सबसे पहला जो रीज़न होता है कि स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी होना। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो स्पाइनल कॉर्ड में से न्यूरॉन्स निकलती है, पेरिफेरल न्यूरॉन्स जो हम कहते हैं, या फिर मेन स्पाइनल कॉर्ड की जो ओरिजिन है कि जहाँ से वो अलग अलग न्यूरॉन्स निकलती है और शरीर के अलग अलग भागों तक पहुँचती है। तो मान लो स्पाइनल कॉर्ड ही डैमेज होती है या फिर वहाँ पे इंजरी होती है, तो उसके कारण वो न्यूरॉन्स डैमेज होगी और वो न्यूरॉन्स जो रिस्पॉन्सिबल है अलग अलग मोटर मूवमेंट के लिए, कि उसी कारण हमारे बॉडी के जो मसल्स होते हैं वो मूवमेंट करते हैं और वो उसके कारण जो है वो बॉडी में मोटर फंक्शंस देखने को मिलती है। तो वो ही एरिया डैमेज होने के कारण वो फंक्शंस के ऊपर असर होता है। फिर ब्रेन के अंदर जब स्ट्रोक का प्रॉब्लम होता है, ब्रेन स्ट्रोक जो हम कहते हैं, उसके कारण भी पैरालिसिस हो सकता है, कि जिसको हम ब्रेन इंजरीज के अंदर इंक्लूड करते हैं। चौथा रीज़न हम देखें तो सेरेब्रल पाल्सी का जो प्रॉब्लम है, फिर मल्टीपल स्क्लेरोसिस की जो कंडीशन की जिसको हम शॉर्ट में एमएस कहते हैं, कि एमएस के प्रॉब्लम के कारण भी ये हो सकता है। और जो अलग अलग न्यूरोलॉजिकल डिसीज़ होती है, स्पेशली जो न्यूरॉन्स का डैमेज होना, कि सबसे पहले क्या होता है कि न्यूरॉन्स वीक होने लगती है और उसके बाद वो जो है वो डैमेज होने जाती है, तो उसके कारण भी ये पैरालिसिस का प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरे कुछ रीजंस हम देखें तो ऑटो इम्यून डिसीज, कि आपके बॉडी का ही इम्यून सिस्टम आपके ही बॉडी के हेल्दी सेल्स को डैमेज करने लगता है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। डायबिटीज़ के अंदर ये एक रिस्क बन सकता है, फैमिली हिस्ट्री रही है, हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस का इन्फेक्शन हुआ है, हाई बीपी रहता है, फिर एप्स्टीन वायरस के कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है या फिर हर्पीस जूस्टर वायरस है। तो ये कुछ अलग अलग रीजन्स है कि जिसके कारण आपको पैरालिसिस हो सकता है। अब बात करते हैं डायग्नोसिस की कि डायग्नोसिस कैसे होता है, कि कैसे पता चलता है कि किसी को पैरालिसिस हुआ है। तो सबसे पहले तो सीटी स्कैन की जाती है पर्सन की, एमआरआई करवा सकते हैं, ब्लड टेस्ट, न्यूरोलॉजिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं। उसके अलावा फिजिकल एग्जामिनेशन से भी पता चलता है कि पर्सन को पैरालिसिस हुआ है। आगे बात करते हैं उसके कुछ सिम्टम्स की। तो सबसे पहले कि लॉस ऑफ फीलिंग, कि जो पार्ट में पैरालिसिस होती है वहाँ पे आपको कुछ भी फीलिंग नहीं होती। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कोई चीज़ आपको टच हो रही है, उसके कारण आपको पेन हो रहा है, तो तुरंत आपको सेंसेशन होने लगते हैं और आपको पता चलता है। बट पैरालिसिस में क्या होता है कि ये फीलिंग जो है वो कम्प्लीटली चले जाते हैं, कोई भी आपको सेंसेशन नहीं होती या फिर मूवमेंट नहीं होती, तो कोई मूवमेंट देखने को मिल नहीं, नहीं मिलती, सेंसेशंस नहीं होते, मसल्स का कंट्रोल जो है वो चला जाता है। कि समझे कि पर्सन पैरालाइज है और उसके हाथ में आपको कोई चीज़ देते हैं तो समझे कि उसके हाथ में पैरालिसिस हुआ है या फिर पैर में पैरालिसिस हुआ है तो वो अच्छे से चल नहीं पाएंगे, या फिर कोई चीज़ उसको आप हाथ में देते हो तो वो अच्छे से नहीं पकड़ पाएंगे और वो चीज़ शायद गिर भी सकती है। तो उसको हम कह सकते हैं कि लॉस ऑफ मसल कंट्रोल, कि चलने में दिक्कत आना या फिर किसी चीज़ को पकड़ने में दिक्कत आती है। फिर मसल्स के अंदर क्रैम्प्स होने लगते हैं, टिंगलिंग जैसा फील होता है, जैसे कि सुई चुभने जैसे कई बार दर्द होने लगते हैं, या फिर जो चींटी काट लेती है और जो दर्द होता है ऐसा दर्द कई बार फील होता है। नंबनेस भी फील होती है कुछ लोगों को जिसके अंदर कुछ भी पता नहीं चलता, सेंसेशंस चले गए हैं, ऐसा जो है वो फील होता है। तो दूसरे दो टाइप देखें हम पैरालिसिस, तो दो टाइप में हम टाइप में हम पैरालिसिस को मेनली डिवाइड कर सकते हैं। एक ऐसा है कि जो कंप्लीट पैरालिसिस है कि कोई भी मसल्स के ऊपर आपका कंट्रोल नहीं है, मतलब कि पूरी बॉडी इस तरह से पैरालाइज है कि कोई भी मसल्स के ऊपर आपका जो है वो कंट्रोल नहीं है और पर्सन जो है वो कम्प्लीटली व्हील चेयर पे आ जाता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, या फिर कम्प्लीटली वो बेड रेस्ट करता है। और पार्शियल पैरालिसिस में क्या होता है कि कुछ एरिया ही पैरालाइज होते हैं बॉडी के, कि मान लो सिर्फ और सिर्फ चेहरे के मसल्स इस तरह से डैमेज होते हैं तो उसको हम फेशियल पैरालिसिस कह सकते हैं। या फिर एक साइड का हाथ में ही समझो किस तरह से पैरालिसिस है, या फिर कोई बॉडी का कोई एक साइड का हिस्सा ही थोड़ा पैरालाइज हुआ है और बाकी की बॉडी जो है वो मूवमेंट कर रही है, तो उसको हम पार्शियल पैरालिसिस जो है वो कह सकते हैं। तो कंप्लीट पैरालिसिस में क्या है, तो उसकी कोई ट्रीटमेंट नहीं है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि there is not cure for permanent paralysis, कि जिसको हम परमानेंट या फिर कंप्लीट पैरालिसिस कह सकते हैं। Because जो स्पाइनल कॉर्ड में जो इंजरी होती है किसी एक्सीडेंटली और उसके कारण समझे कि पूरा बॉडी इस तरह से पैरालाइज हो गया है, तो वो रिवर्स नहीं हो सकता। Because जो हमारे न्यूरॉन्स होते हैं वो ऐसी होते हैं कि एक बार जो न्यूरॉन्स बन जाती है वो समझो कि किसी तरह से कम्प्लीटली डैमेज हो चुकी है, डिस्ट्रॉय हो चुकी है, तो नई न्यूरॉन्स नहीं बनती।
Because जो हमारे बॉडी के नॉर्मल सेल होते हैं उसमें क्या होता है कि वो सेल वापस जो है वो तैयार हो सकते हैं। कि समझो कि हमारे स्किन के ऊपर कुछ डैमेज हुआ है और वहाँ के सेल डैमेज हो गए तो कुछ दिनों के बाद नई स्किन वहाँ पे आ जाती है, because वहाँ की जो सेल है वो फिर से बनने लगते हैं। पर न्यूरॉन्स में क्या होता है कि न्यूरॉन्स के कुछ सेल समझो कि डैमेज हो गए हैं, कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो गए, तो वहाँ पे नए न्यूरॉन सेल जो है वो नहीं बन पाते। तो उसके कारण क्या होता है कि वो एरिया जो है वो हमेशा के लिए पैरालाइज रह जाता है, कि जिसको हम कह सकते हैं कंप्लीट पैरालिसिस। और उसके कारण क्या होता है कि कोई ट्रीटमेंट उसकी अवेलेबल नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ कुछ सपोर्टिव केयर जो है वो पेशेंट को दी जाती है। जैसे कि आप जो उसको रिहेबिलिटेशन करवा सकते हैं, फिजियोथेरापी करवा सकते हैं, स्पीच थेरापी, रूटीन एक्सरसाइज और जो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी जो है वो पेशेंट को दी जाती है। Because इस तरह से पेशेंट समझो कोई व्हील चेयर पे है, कम्प्लीटली बेड पे रेस्ट कर रहा है, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि कई बार वो मेंटल डिसऑर्डर्स भी उनको हो सकते हैं, जैसे कि वो समझो कि डिप्रेशन जैसा फील करते हैं, एंजाइटी जैसा फील करते हैं, तो उस वक्त उनको कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी भी देना ज़रूरी पड़ता है। तो ये ट्रीटमेंट हो जाती है कि जब कंप्लीट पैरालिसिस हो जाता है। अब बात करते हैं सेकंड टाइप के पैरालिसिस की, जो है पार्शियल पैरालिसिस। तो पार्शियल पैरालिसिस में क्या है कि आप जो है वो बॉडी के कुछ हिस्से ही पैरालाइज होते हैं या फिर कुछ पार्ट ही पैरालाइज होते हैं कि जिसके कारण दूसरी मूवमेंट जो है वो आप कर सकते हैं, जैसे कि फेशियल पैरालिसिस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फेशियल पैरालिसिस हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ वो फेस के आधे हिस्से के मसल्स ही पैरालाइज होते हैं, या फिर सिर्फ और सिर्फ इस तरह से आप देखो हाथ का भाग ही आपका पैरालाइज हुआ है, तो इसको हम पार्शियल पैरालिसिस जो है वो कहते हैं, या फिर उसको बेल्स पाल्सी भी कहा जाता है। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे हैं, तो समझो कि चेहरे के दो हिस्से हम कर दें तो ये साइड का हिस्सा आप देखो तो ये नॉर्मल है और ये वाला जो मैं पी लिख रहा हूँ वो आपको पता चल जाएगा कि ये पैरालाइज भाग है, कि जिसके साइड आप देखो कि ये जो मसल्स है वो प्रॉपर अच्छे से मूवमेंट नहीं कर रहे हैं और वो साइड का हिस्सा जो है वो पैरालाइज हो गया है। तो उसमें क्या होता है कि जो मसल्स में सडन जो है वो वीकनेस देखने को मिलती है, वो साइड की न्यूरॉन समझो कि अच्छे से काम नहीं कर रही या फिर न्यूरॉन्स वीक होने लगे हैं, तो उसके कारण ये जो प्रॉब्लम हो सकता है। और ये जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो फेशियल्स मसल्स होते हैं और वो फेशियल जो न्यूरॉन्स होती है उसके कारण ही ये होता है और वहीं पे ये इसकी इफेक्ट देखने को मिलती है। और ये प्रॉब्लम रिवर्स भी हो सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टार्टिंग में यहाँ पे ये पैरालाइज भाग है और उसके बाद कुछ दिनों बाद या फिर कुछ हफ्तों के बाद ये पोर्शन जो है वो फिर से वापस नॉर्मल भी हो जाता है।
तो जिसको बेल्स पाल्सी कहते हैं, और बेल्स पाल्सी में क्या होता है कि जो हमारे फेशियल न्यूरॉन्स होती है, कि जो हमारे पूरे चेहरे के ऊपर इस तरह से ये फैली हुई आप न्यूरॉन्स देख रहे हैं कि जो येलो कलर की है, तो ये न्यूरॉन्स के कारण हमारे जो चेहरे के जो मसल्स होते हैं वो अच्छे से मूवमेंट कर पाते हैं और एक फेशियल स्ट्रक्चर भी हमारा अच्छे से तैयार होता है कि जिसके कारण आप अलग अलग एक्सप्रेशंस दे सकते हैं, आप बोल सकते हैं और आपका जो मूवमेंट वगैरह है कि आपकी जो स्पीच हो रही है कि जिसके अंदर आपकी जीभ की मूवमेंट हो रही है उसके कारण आप बोल पाते हैं अच्छे से, आपकी आँखों की मूवमेंट होती है तो वो आप कर पाते हैं। बट बेल्स पाल्सी में क्या आता है, किसी एक साइड का हिस्सा जो है वो पैरालाइज हो जाता है, तो उसके कुछ रीजंस होते हैं, जैसे कि ऑटो इम्यून डिसीज़ के कारण ये प्रॉब्लम हो सकता है कि आपके ही शरीर का इम्यून सिस्टम आपके ही शरीर के जो हेल्दी सेल्स या फिर हेल्दी न्यूरॉन्स होती है उनको डैमेज करने लगता है और वो वीक होने लगते हैं और उसके कारण इस तरह से मसल्स अच्छे से काम नहीं कर पाते। डायबिटीज़ के कारण ये प्रॉब्लम हो सकता है, फैमिली हिस्ट्री रही है, herpes simplex virus, high BP, Epstein virus या फिर हर्पीस जूस्टर वायरस के कारण ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। फिर आगे कुछ और रीजंस देखें तो वायरल इन्फेक्शन एक मेन रीज़न बनता है और इन्फ्लेमेशन या फिर जो स्वेलिंग होती है सेवन्थ नंबर की जो क्रेनियल नर्व्स होती है कि जो हमारे चेहरे के ऊपर जैसे मैंने आपको बताया कि अलग अलग फेशियल न्यूरॉन्स फैली हुई है, तो उसमें जो सातवें नंबर की जो न्यूरॉन होती है तो वो न्यूरॉन में समझो कि इन्फ्लेमेशन आ गया है या फिर सूजन जो हम कहते हैं, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तो उसके हम ट्रीटमेंट की हम बात करें तो सबसे पहले तो ये जो वीकनेस होती है वो टेम्पररी होती है और उसके जो सिम्टम्स है वो कुछ वीक्स में फिर से जो है वो रिवर्स हो जाते हैं। और स्पेशली रीज़न बेस कई बार ट्रीटमेंट की जाती है कौन से रीज़न से ये प्रॉब्लम हुआ है, कि जैसे हमने अलग अलग रीजंस देखे, किसी के हाई बीपी के कारण ये प्रॉब्लम हुआ था तो उसको ऐसे मेडिकेशंस दी जाते हैं कि जिससे उसका बीपी अच्छे से कंट्रोल रहे और ये प्रॉब्लम जो है वो वापस रिवर्स हो जाए। उसी तरह से किसी को किसी और रीज़न के कारण प्रॉब्लम हुआ है, जैसे ऑटो इम्यून डिसीज़ के कारण हुआ है, तो उसके रिलेटेड दवाइयाँ देकर पेशेंट को ठीक किया जाता है। फिर समझो कि किसी को वायरल इन्फेक्शन के कारण हुआ है तो एंटीवायरल मेडिकेशन से भी उसका ट्रीटमेंट हो सकता है कि जिसके अंदर स्पेशली सात दिन का कोर्स रहता है असाइक्लोविर का या फिर वाला साइक्लोविर का, और उसके साथ कॉम्बिनेशन में ओरल प्लेडनिसोलोन जो है वो दिया जाता है। और कई बार न्यूरॉन्स की हेल्दीनेस के लिए मल्टीविटामिन्स भी दिए जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो असाइक्लोविर की जो टैबलेट है एसीविर करके यहाँ पे एक सिप्ला का मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप दे रहे हैं, तो ये पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब किया जाता है सेवन डेज़ के कोर्स के रूप में, या फिर वो नहीं ले पाता तो वाला साइक्लोविर का ऑप्शन रहता है और उसके साथ कॉम्बिनेशन में प्रेडनिसोलोन के टैबलेट जो है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया जाता है, खासकर लोअर डोज में 10 या 20 एमजी में उनको दिया जाता है।
और न्यूरॉन्स को हेल्दी रखने के लिए न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट जो है वो पेशेंट ले सकते हैं, या फिर उसी के सिमिलर कोई दूसरा प्रोडक्ट जैसे कि मैकोनर फोर्ट करके ये टैबलेट्स आते हैं जिसके अंदर मैकाबोलामाइन है, पायरिडॉक्सिन है, फिर आइनोसिटॉल है, alpha linolenic acid, folic acid. उसी तरह से यहाँ पे भी आप देखोगे तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और बी ट्वेल्व जो है वो खासकर प्रेजेंट है। तो इस तरह की दवाइयों से जो है वो पैरालिसिस को जो है वो रिवर्स कर सकते हैं कि जो पार्शियल है, टेम्परेरी पैरालिसिस है। कंप्लीट पैरालिसिस का तो मैंने आपको बताया उसी तरह से कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट ही नहीं है, सिर्फ सिर्फ वेट करना होता है और जो अलग अलग सपोर्टिव केयर है वो पेशेंट को जो है वो देना होता है। तो इसी तरह से आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.